Ramgupta गुप्त राजवंश के ख्याति प्राप्त समुद्रगुप्त का पुत्र था। प्राचीन काव्य ग्रंथों से ये संकेत मिलता है कि समुद्रगुप्त के बड़े लड़के का नाम रामगुप्त था और पिता की मृत्यु के बाद शुरू में वही राज सिंहासन पर आरूढ़ हुआ था। वो बड़ा निर्बल, कामी तथा नपुंसक व्यक्ति था। रामगुप्त का विवाह ध्रुव देवी के साथ हुआ, पर पति के नपुंसक और निर्बल होने के कारण वो उससे संतुष्ट नहीं थी। रामगुप्त की निर्बलता से लाभ उठाकर साम्राज्य के अनेक सामंतों ने विद्रोह का झंडा खड़ा कर दिया। विशेषतः शहानुशाही कुषाण या शक राजा, जो समुद्रगुप्त की शक्ति के कारण आत्मनिवेदन, भेंट उपहार, कन्योपदान आदि उपायों से उसे संतुष्ट रखने का प्रयत्न करते थे। अब रामगुप्त की कमजोरी से लाभ उठाकर वो उद्दंड हो गए और उन्होंने गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण कर दिया। हिमालय की उपत्यका में युद्ध हुआ, जिसमें रामगुप्त हार गया। एक पहाड़ी दुर्ग में गुप्त सेनाएँ घिर गईं और नपुंसक रामगुप्त ने शक राज्य की सेवा में संधि के लिए याचना की। जो संधि की शर्तें शक राज की ओर से पेश की गईं, उसमें से एक ये भी थी कि पट्ट महादेवी ध्रुव देवी को शक राज्य के सुपुर्द कर दिया जाए। नपुंसक समुद्रगुप्त इसके लिए भी तैयार हो गया, पर उसका छोटा भाई चंद्रगुप्त इसे सह न सका। चंद्रगुप्त ने स्वयं ध्रुव देवी का रूप धारण किया। अन्य बहुत से सैनिकों को भी परिचारिका के रूप में स्त्री वेश पहनाया गया। शक राज्य के अन्तःपुर में पहुंचकर स्त्री वेशधारी चंद्रगुप्त ने शक राज पर घात कर दिया। इसके बाद निर्बल रामगुप्त को भी मारकर चंद्रगुप्त ने राजगद्दी पर अधिकार कर लिया और अपनी भाभी ध्रुव देवी से विवाह कर लिया। ध्रुव देवी चंद्रगुप्त द्वितीय की पट्ट महादेवी बनी। इस कथा के निर्देश न केवल प्राचीन काव्य साहित्य में अपितु शिलालेखों में भी उपलब्ध होते हैं।